जय हिंद, आप सभी का मेरे डिफेंस चैनल पर स्वागत है। तो आज के डिफेंस अपडेट वीडियो में Su57 Felon को लेकर एक बहुत ही बड़ी अपडेट सामने आ रही है और यह अपडेट रशियन मीडिया की ओर से आ रही है और रशिया की मीडिया के द्वारा यह बताया गया है कि आने वाले टाइम में Bharat Su57 Felon को खरीद सकता है और Su57 Felon और S four hundred का एक डेडली कॉम्बिनेशन बन सकता है। तो इसी के बारे में ही हम डिटेल से डिस्कशन करने वाले हैं और क्या Bharat Su57 Felon को खरीद सकता है या नहीं खरीदने वाला है, तो इसके बारे में भी हम डिटेल से डिस्कशन करने वाले हैं। तो अगर आप मेरे डिफेंस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे डिफेंस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में जय हिंद जय भारत जरूर लिखेगा। और उसके अलावा अगर आपको मेरा डिफेंस के रिलेटेड कंटेंट अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक भी कर सकते हो और आपको डिफेंस के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप अपना क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखेगा, जिसका आंसर मैं अपने आने वाले वीडियो में दे दूंगा। तो आज के डिफेंस अपडेट वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले अभी की सिचुएशन के हिसाब से बात करें तो भारत का पूरा focus A M C fighter jet के ऊपर है, पर बीच बीच में ऐसी अपडेट सामने आती रहती है कि भारत शायद किसी अन्य foreign fifth generation fighter jet को खरीद सकता है। तो अभी फिलहाल भारत के लिए दो ऑप्शन ही अवेलेबल है, एक है F35 और दूसरा है रशिया का Su57 Felon। तो अमेरिका के द्वारा F35 तो भारत को ऑफर नहीं किया गया है, पर रशिया के द्वारा Su57 को बार बार भारत को ऑफर किया जाता रहता है। अब हम Su57 के कुछ नेगेटिव पॉइंट के बारे में डिस्कशन करेंगे जिसकी वजह से भारत शायद इस फाइटर जेट को सिलेक्ट न करे। तो सबसे पहली वजह है FGFA programme. तो भारत कुछ रीजन के चलते हुए FGFA programme से बाहर हो गया था, जो कि Su57 Felon fighter jet के बेस के ऊपर ही था। और उसके अलावा बात करें तो जो Su57 Felon fighter jet है उसमें पुराना जो Su35 fighter jet में इंजन लगा हुआ है वही सेम टू सेम है। जो Su57 Felon के लिए इंजन डेवलप किया जा रहा है वो पूरी तरह से डेवलप नहीं हुआ है। उसके अलावा बात करें तो अभी फिलहाल भारत अन्य फॉरेन देश के ऊपर से अपने हथियारों के मामले में डिपेंडेंसी कम कर रहा है। तो इस चीज़ के बहुत ही ज़्यादा कम चांसेस है कि भारत Su57 Felon को खरीदे, पर अपने दुश्मनों से मिल रहे चैलेंज को देखते हुए ऐसा भी नहीं कहा जा सकता है कि भारत किसी अन्य देश के पास से fifth generation fighter jet purchase न करे। अगर आने वाले टाइम में पाकिस्तान चाइना के पास से J thirty one fighter jet को खरीदता है तो भारत भी डेफिनेटली किसी फॉरेन कंट्री के पास से फिफ्थ जनरेशन को फाइटर जेट खरीद सकता है। तो होप आपको मेरा इन्फॉर्मेटिव वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में।